हे मैं यूट्यूब फैमिली, सभी को मेरा नमस्कार। तो मैं एक नए टॉपिक के साथ फिर आ चुकी हूँ। आज का हमारा जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये है स्पेशली ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो कि हमारे सेमेस्टर सिक्स में जो लास्ट पेपर है, मीन चौथा पेपर जो है राष्ट्रभाषा राजभाषा के बारे में पढ़ना है, देवनागरी लिपि उसमें पढ़ना है। तो वो सारे से पूरा सबका एक ही में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं बताने वाली हूँ। सारे भाषा से ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, देवनागरी लिपि से, राष्ट्रभाषा से और राजभाषा से। तो आपका जो सेमेस्टर फोर का लास्ट पेपर है, फोर पेपर, उसका सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस वीडियो में क्लियर होने वाला है। और आशा करती हूँ आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छा लगेगा। और जो मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कीजिए, क्योंकि आप सिर्फ देखते हैं और चले जाते हैं। मेरे लिए एक एक सब्सक्राइबर बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत मायने रखता है, बहुत अच्छा लगता है अगर सब्सक्राइबर बढ़ता है तो। तो आपका एक सब्सक्राइब करने में क्या जाता है, आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए, मैं इतना मेहनत कर रही हूँ तो। आप वीडियो को पूरा देखिए तो अच्छे से आप लोगों को समझ में आएगा। तो चलिए ज़्यादा बकबक ना करते हुए शुरू करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, हिंदी किस भाषा परिवार की भाषा है? हिंदी जो है वो किस भाषा परिवार की भाषा है? तो इसका आंसर होगा भारोपीय। ठीक है, भारोपीय, भारोपीय परिवार की हिंदी भाषा है। फिर है, भारत में सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा कौन है? भारत में सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो वो हमारा है हिंदी। फिर है, हिंदी भाषा का जन्म हुआ, हिंदी भाषा का जन्म किससे हुआ? तो अपभ्रंश से हुआ था। ठीक है, ये सब याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपका ऑब्जेक्टिव में कहीं से भी पूछ सकता है। फिर है, निम्नलिखित में से कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? इन चारों में से कौन सी है जो बोली अथवा भाषा हिंदी भाषा के अंतर्गत नहीं आती है? तो वो है तेलुगु। फिर है, हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रज भाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? हिंदी की जो है वो विशिष्ट बोली जो है वो ब्रज भाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? तो वो है काव्य भाषा में। फिर है, मतलब कि इसका क्वेश्चन का मतलब समझे कि बरस ब्रज भाषा जो है वो सबसे ज़्यादा किस तरह से में वो प्रचलित है, जैसे कि काव्य में या गीति में, तो किस में, तो वो काव्य में ज़्यादा फेमस है ब्रज भाषा। फिर है, भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? भारतवर्ष में मतलब भारत में जो हिंदी का जो है वो हिंदी भाषा आप किस वर्ग में उसको रखेंगे? तो राजभाषा के अंतर्गत रखेंगे हिंदी को। फिर है, रूढ़ाड़ी बोली है पूर्वी राजस्थान की। रूढ़ाड़ी बोली कहाँ की है? जैसे कि देवनागरी लिपि हमारा यहाँ हिंदी का है, हिंदी हमारा राजभाषा है, इंडिया का है। तो इसी तरह रुवाड़ी बोली कहाँ की है? तो पूर्वी राजस्थान की है। फिर है बरज दुली, बरजबुली नाम से जानी जाती है पुरानी बांग्ला। ब्रजबुली नाम से कौन जानी जाती है? तो पुरानी बांग, बांग्ला। फिर है निम्नलिखित में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? मतलब कि यहाँ जो चार ऑप्शन दिए हैं उनमें से कौन सी भाषा है सो देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? तो मराठी। मराठी जो है वो देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। सिंधी, उड़िया और गुजराती ये देवनागरी लिपि में नहीं लिखी जाती है। फिर है दसवां, एक मनई के दुई बेटवे रहीन, ओ माँ लहुरा अपने वास से कहिस दादा धन मा जवन हमर वखरा लाहत हो तवन हमका दे दा। यह अवतरण हिंदी की किस बोली में है? मतलब ये जो बात लिखी गई है पद को दो चार लाइन, वो कौन सी भाषा में लिखी गई है? तो वो है अवधी, हिंदी के अवधी भाषा में लिखी गई है। फिर है निम्नलिखित में कौन सी भाषा संस्कृत भाषा की अपभ्रंश है? तो वो है पाली। इसके बाद है अधिकतर भारतीय भाषाओं का विकास किस लिपि से हुआ है? अधि जो मतलब ज़्यादातर जो भारत का भाषा है वो ज़्यादातर कौन सी लिपि से विकास हुआ है? तो वो होगा हमारा ब्राह्मी लिपि, जिसको आज हम लोग देवनागरी लिपि भी कहते हैं, जो कि ब्राह्मी लिपि के अंतर्गत ही आता है। फिर है हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? हिंदी भाषा जो है वो किस लिपि में लिखी जाती है? तो ये तो बहुत ईजी है, देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। फिर है वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप है खड़ी बोली। वर्तमान हिंदी का जो प्रचलित रूप कौन सी है? तो वो है खड़ी बोली। फिर है हिंदी भाषा की बोलियाँ के वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ी बोली है पूर्वी हिंदी। फिर है निम्नलिखित में से कौन सी पश्चिमी हिंदी का बोली नहीं है? ये चारों में से कौन सी जो है पश्चिमी, मतलब पश्चिम के तरफ जितने भी क्षेत्र आते हैं वहाँ पे हिंदी की बोली नहीं है, तो वो है बघेली। फिर है भारतीय संविधान में किन अनुच्छेदों में राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख है? मतलब भारतीय संविधान में किन अनुच्छेद में राजभाषा से संबंधित बातों का उल्लेख है? तो वो है 343 से तीन सौ इक्यानवे तक। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वी भी आई है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप लोग को ये माइंड में रखना है। 343 से तीन सौ इक्यानवे तक भारतीय संविधान में राजभाषा के बारे में, मतलब कि उसके बारे में चर्चा की गई है। फिर है दक्षिणी भारत हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? दक्षिण भारत में जो है वो हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो चेन्नई में, दक्षिण में, ठीक है। फिर है हिंदी भाषा के विकास का सही अनुक्रम कौन सा है? हिंदी भाषा के लिए जो विकास का जो सही अनुक्रम है वो कौन सा है? तो इसका आंसर है पाली प्राकृत अपभ्रंश हिंदी।
फिर है संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन किया गया है? संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन किया गया है? तो हिंदी के विकास के लिए निर्देश का, ठीक है। फिर है ब्रज भाषा है पश्चिमी हिंदी। ब्रज भाषा क्या है? पश्चिमी हिंदी है। फिर है मगही किस उपभाषा की बोली है? मगही किस भाषा की उपभाषा बोली है? तो वह है बिहारी। फिर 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 हमारा नेक्स्ट है हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? हिंदी जो खड़ी बोली है वो किस अपभ्रंश से उसका विकास हुआ है? तो वो है शौरसेनी। फिर है भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों की पुनः संरचना की गई थी। भाषा के आधार पर जो भारतीय राज्यों की पुनः संरचना की गई थी वो कितने ईस्वी में की गई थी? तो उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। फिर है भारत आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ? भाषाई आधार पर जो सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ था, मतलब भाषा के आधार पर किस राज्य का गठन हुआ, मतलब एक प्रारंभ हुआ, तो वो था आंध्र प्रदेश। फिर है बघेली बोली का संबंध किस उपभाषा से है? तो पूर्वी हिंदी से। उसके बाद है किसी तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया। किस तिथि को मतलब हिंदी भाषा को राजभाषा का बनाने का निर्णय लिया गया? इस क्वेश्चन का अर्थ है कि कब राजभा हिंदी को राजभाषा बनाने के लिए निर्णय लिया गया, कितने ईस्वी में? तो 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछता ही पूछता है, जो कि 14 सितंबर को हम लोगों का हिंदी दिवस मनाया जाता है। ये भी ऑब्जेक्ट में पूछ सकता है कि हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो 14 सितंबर को। और राज हिंदी को राजभाषा कब स्वीकृत किया गया, तो चौदह सौ सितंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। फिर है वर्ष 1955 ईस्वी में गठित प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष थे। मतलब 1955 में जब प्रथम राजभाषा आयोग का अध्यक्ष चुना हुआ तो उस उस अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे बीजी खेर। फिर है भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं की संख्या, मतलब भारतीय संविधान में जो आठवीं अनुसूची है उसमें कितने भाषा शामिल है? तो 22 भाषा शामिल है। ये ये सब सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है हिंदी की आदि जननी है संस्कृत। हिंदी हिंदी की जो आदि जननी है वो कौन सी है? तो वो है संस्कृत। फिर है आठवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2007 ईस्वी का आयोजन स्थल था न्यू न्यूयॉर्क। मतलब आठवां विश्व जब था तो हिंदी सम्मेलन 2007 ईस्वी का आयोजन कहाँ, कौन सा स्थल में हुआ था? तो न्यूयॉर्क। फिर है निम्नलिखित में से कौन भारोपीय परिवार की भाषा है? तो मलयालम। फिर है हिंदी दिवस इस दिन मनाया जाता है, मतलब किस दिन मनाया जाता है? तो 14 सितंबर को, याद रखना ये सारे बातों को। फिर है विकास की दृष्टि से प्राकृत की पूर्वकालीन अवस्था का नाम है पाली। विकास की दृष्टि से जो है प्राकृत की जो पूर्वकालीन अवस्था का नाम क्या था? तो वो था पाली। फिर है पश्चिमी हिंदी की दो बोलियाँ का सही युग में है खड़ी बोली और बुंदेली। फिर है अर्ध मागधी अपभ्रंश से विकसित बोली है तो वह है बघेली। फिर है देवनागरी लिपि का सही विकास क्रम कौन सी है? तो ब्राह्मी लिपि, मतलब कि देवनागरी लिपि का जो विकास हुआ वो कैसे कैसे नाम उसका देवनागरी लिपि पड़ा था, शुरू में क्या था उसके बाद क्या था, वो चीज़ यहाँ बताएं। तो अगर आपको ये चीज़ याद रहेगा तो जब आप देवनागरी लिपि के उद्भव और विकास के बारे में लिख रहे होंगे तो ये बहुत हेल्पफुल होगा और आपका ऑब्जेक्टिव भी क्लियर होगा। तो पहले था ब्राह्मी लिपि, फिर है गुप्त लिपि, फिर है नागरी लिपि, फिर है देवनागरी लिपि। शुरू में ब्राह्मी लिपि नाम पड़ा, उसके बाद गुप्त लिपि, उसके बाद नागरी लिपि, फिर फाइनली हमारा देवनागरी लिपि। तो ये है सही। तो ये टॉपिक यहीं पे एंड होता है और आशा करती हूँ आप लोगों को वीडियो बहुत हेल्पफुल रहा होगा, बहुत अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, प्यारे प्यारे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिए और वीडियो को शेयर कीजिए। और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है पीजी हमेशा के लिए। और इस चैनल पे आप लोगों को अभी नहीं, जब मेरा चैनल थोड़ा ग्रो कर जाएगा उसके बाद बहुत सारा मेरा खुद का पर्सनली आप लोगों को ब्लॉग भी मिलेगा। बहुत ये चैनल मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि अभी तो शुरुआती है, तो बस अभी जितना हो सके उतना मेहनत कर रही हूँ, आगे भी करूँगी। बस आप लोगों का इसी तरह प्यार मुझे मिलता रहे। तो चलिए, और जिन लोगों का एग्ज़ाम है सभी लोगों को मेरी तरफ से दिल से बेस्ट ऑफ लक। अच्छे से एग्ज़ाम लिखिए, जितना तैयारी हो पाया उतना आप लिख डालिए। और जो लोग मेरे चैनल पे वीडियो नहीं देखे हैं, राष्ट्रभाषा, राजभाषा की परिभाषा वगैरह, मातृभाषा, संपर्क भाषा, देवनागरी लिपि, देवनागरी लिपि के उद्भव, विकास, गुण दोष, ये सारे वीडियो, लगभग सारा वीडियो अपलोड हो चुका है। आप लोग जाके वीडियो जरूर चेक कीजिए और बताइए आप लोगों को वीडियो कैसा लगा। So thank you for watching and मुझे पूरा सपोर्ट कीजिए आप लोग, क्योंकि मुझे आप ही लोग पे उम्मीद है।